कमोडिटी मार्केट के जानकारों का कहना है कि इंडोनेशिया द्वारा crude और रिफाइंड दोनों के तरह के पाम ऑयल के एक्सपोर्ट पर बैन की वजह से मीडियम टर्म में खाने के तेल की शॉर्टेज की आशंका के चलते डिस्ट्रीब्यूटर्स और ट्रेडर्स कंपनियों से ज़रूरत से ज़्यादा खाद्य तेल की खरीद कर रहे हैं। भारी मांग की वजह से खाने का तेल बनाने वाली कुछ कंपनियां ट्रेडरों और डिस्ट्रीब्यूटरों से मिले भारी ऑर्डर को बिना सूचना दिए ही कैंसिल कर रही हैं। कीमतों में एकाएक आया उछाल इसकी वजह बन रहा है। ऑल इंडिया डिस्ट्रीब्यूटर्स फेडरेशन के प्रेसिडेंट का कहना है कि आगे खाने के तेलों की सप्लाई में दिक्कत आने की आशंका के चलते कारोबारी पैनिक बाइंग करते नजर आ रहे हैं। सप्लाई शॉर्टेज की वजह से आगे खाने के तेलों की कीमतों में 10 से 15% की बढ़त देखने को मिल सकती है। इसी बीच Indian vegetable oil producer association के प्रेसिडेंट का कहना है कि सप्लाई को सामान्य बनाए रखने के लिए डिस्ट्रीब्यूटर्स, होलसेलर्स और रिटेलर्स पर कुकिंग oil के लिए लगाए गए स्टॉक कंट्रोल लिमिट को बढ़ाने की जरूरत है। बता दें कि इंडोनेशिया द्वारा उस समय पाम ऑयल के इंपोर्ट पर बैन लगाने की खबर आई है जब गेहूं, चीनी, कॉफी जैसे तमाम कमोडिटीज की कीमतें अपने ऑल टाइम हाई पर हैं। गौरतलब है कि पाम ऑयल और crude oil बिस्कुट, साबुन, शैम्पू जैसे तमाम प्रोडक्ट्स को बनाने में इस्तेमाल होता है। पाम ऑयल की कीमतों में बढ़ोतरी के चलते इन प्रोडक्ट्स की कीमतों में भी बढ़ोतरी नजर आ रही है। भारत अपने खाद्य तेल की जरूरत का 65% आयात से पूरा करता है। यूक्रेन और रूस के बीच चल रहे वॉर के चलते सनफ्लावर oil की आपूर्ति नहीं हो पा रही है। ऐसे में इंडोनेशिया द्वारा पाम ऑयल एक्सपोर्ट पर प्रतिबंध का निर्णय भारत पर काफी भारी पड़ रहा है। इंडोनेशिया द्वारा पाम ऑयल के एक्सपोर्ट पर लगाया गया ban Hindustan Unilever, Godrej consumer products, Britannia और नेस्ले जैसी पैकेज्ड गुड्स कंपनियों के लिए एक चिंता का विषय है। Bureau report, Market Times TV.
अब नहीं जाना पड़ेगा कहीं। बिग ब्लिस 10 मिनट में लाएगा आपके घर दूध और दही। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।